बीजेपी, प्रधान मंत्री सब एक हैं, आरेसेस ने जो किया, जो नफरत फैलाई और भारती जनता पार्टी की बोट की राधनी की वज़े से मनी पुर्मीर सब कुछ हुआ है, और सरकार की सब जानकारी में रहा होगा, ऐसा नहीं कि एजेंसियों को नहीं पता, एजेंसियो आगे नहीं लेजा आना चाता है, ये जतना कुछ हो रहा है, और जो घंटा करम हो रहा है, देश की जनता देख लेए हैं, सरकार को जगाये सरकार की आँग खोलें, उनकी नहीं सुनुए है, भोई अपनी बात रखना चाहे, तर्क ये दे रहे कि बिपक्ष नी हाउस चलन देना चाहता है जो मनीपूर की घटना हुई है कौन देख सकता है और देश की प्रतिस्टा कितनी गिरी होगी उससे दुनिया में जो लोग भारत को दुनिया में किस उचाई तक पहुँचाना चाहते हैं कल भी भारजिनता बाड़े की तरफ से ये बात आ रही है कि अर्थ व सवस्ता पे आप एक नंबर पे पहुच जाएं और देश में महिलाएं नारियां बेटियों का ये सम्मान होगा मनीपूर जैसी घटना ने सब को मजबूर किया है उस पर खड़े हो जाए उस पर बात रखे और लोग सभा से बैतर राज सभा से बैतर जगे कौन सा रखने का मौका हाला कि अब तो परसितियां बदल गई है अब इस्वास परसाब आने जा रहा है उस से महत्पूर यह कि सरकार क्या कारवई करेगी क्या उनको न्याय मिलेगा कि नहीं मिलेगा कि यही नफरत की रादनीत या बोट की रादनीत ऐसे ही चलती रही कि मैं निप किया जो नफरत फैलाई और भारती जंता पार्टी की बोट की रादनी की वज़े से मनिपूर में यह सब कुछ हुआ है और सरकार की सब जानकारी में रहा होगा ऐसा नहीं कि एजेंसियों को पता है वहां क्या-क्या हो रहा है अगर यह सब होते हुए सरकार ने देखा है त परहार मंत्री कहते है तिसरा टम भी होनी का तिसरी बार चुनकर वाए तिसरा टम आए पहला और टम आजाए क्या बेटियां महला आए माताओं का इस तरीके से डंगा कमा जाएगा कब्रे उतार करके घुमा जाएगा उसके लिए आपके पास क्या है क्या फेस नहीं कर सकते यहां जनता को फेज नहीं करना चाहते हैं। मैंने पहले भी को उफिर कहता हूँ देश की दो तिहाई जनता इनको अढ़ाना चाहती है